Hello students, welcome all of you. बच्चों आज हम DEEKSHALAYAINSTITUTE में जो टॉपिक पढ़ेंगे वो है लीनियर इनइक्वेशंस। अब बच्चों आपने ये देख लिया कि वन डिग्री लीनियर इनइक्वेशंस कैसे सॉल्व होता है, और सॉरी हाँ वन डिग्री यानी वन वेरिएबल और टू वेरिएबल में। अब लेकिन बच्चों होगा क्या कि कभी कभी क्या होता है कि जो इनइक्वेशंस हैं उसमें जो डिग्री है वो वन से ज्यादा आ जाती है, यानी लीनियर की जगह अगर क्वाड्रेटिक आ गई तो आप कैसे सॉल्व करेंगे। तो उन क्वेश्चंस को मैं अब आपको बता रहा हूं कि अगर हमारे पास डिग्री जो है वो अगर वन से बड़ी आ जाती है तो हम उसे कैसे सॉल्व करते हैं बच्चों। तो उसको सॉल्व करने के लिए बच्चों हम क्या करते हैं, WAVY CURVE METHOD का यूज करते हैं। किसका करते हैं बच्चों? WAVY CURVE METHOD। ये जो मेथड है बच्चों कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां पर होगा क्या कि जो वेरिएबल की डिग्री है वो वन से ज्यादा हो जाएगी। तो अब आपको ये देखना है कि अगर वेरिएबल की डिग्री वन से ज्यादा हो रही है तो by using WAVY CURVE METHOD हम उसे कैसे सॉल्व करेंगे। ठीक है बच्चों, तो अब देखिए हम इसे कैसे सॉल्व करते हैं। हम यहां पर करते क्या है बच्चों कि एक क्वेश्चन लेंगे और क्वेश्चन के थ्रू मैं आपको बताऊंगा कि इसे कैसे सॉल्व करते हैं। यानी एक क्वेश्चन हम लेते जाएंगे और वहां से मैं आपको बताता जाऊंगा कि क्या-क्या स्टेप हम इसमें फॉलो करते हैं। अब देखिए जैसे हमने एक क्वेश्चन लिया, हमारे पास क्वेश्चन आया कि अगर हमें सॉल्व करना है x square minus five x plus six less than zero. अब हमारे पास क्वेश्चन आ गया x square minus five x plus six less than zero, तो आप इसे कैसे सॉल्व करेंगे। अभी तक तो आपके पास वन डिग्री का आ रहा था, अब यहाँ पे क्वाड्रेटिक आ गया तो आप इसे कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए कि सबसे पहले आपको करना क्या है बच्चों की इनके फैक्टर कर लेने हैं। इसके क्या कर लेने हैं, फैक्टर कर लेने हैं। फैक्टर कर लीजिए आप। फैक्टर जब आप करेंगे तो बच्चों ये आप लिखेंगे x square minus two x minus three x plus six less than zero. X common लेंगे तो x minus two minus three common लेंगे बच्चों तो x minus two less than equal to zero. तो ये हो जाएगा आपके पास x minus two x minus three less than zero. तो सबसे पहले जो भी आपको इनइक्वेशन दी होगी उसको आप फैक्टराइजेशन फॉर्म में लिख लेंगे, यानी उसके अलग-अलग फैक्टर कर लेंगे जिससे हमें x की वैल्यू मिल जाए जो हम नंबर लाइन पे पुट कर सकते हैं। अब इसके बाद बच्चों आपको करना क्या है, इसके बाद आपको ये करना है कि ये वैल्यू देखनी है कि क्या-क्या हमें x की वैल्यू मिलेगी, तो इसलिए उन दोनों फैक्टर को आप जीरो के बराबर रख दीजिए। यानी x minus two को आप जीरो के बराबर रखेंगे तो x की वैल्यू टू और x minus three को जीरो के बराबर रखेंगे तो x की वैल्यू आपको क्या मिल जाएगी, थ्री मिल जाएगी। अब आपने करना क्या है बच्चों कि इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी ये बच्चों पुट कर देने हैं पॉइंट्स। अभी तक हम क्या कर रहे थे बच्चों, सीधे हाथ से प्लस लगा रहे थे, फिर प्लस माइनस प्लस लगा रहे थे। तो WAVY CURVE ये मेथड ये कहता है कि आप प्लस माइनस लगाने से पहले ये देख लें कि ये जो वैल्यू है वो क्या करेगी, साइन को चेंज करेगी भी या नहीं करेगी। अब ये कैसे पता लगेगा बच्चों की कोई भी फैक्टर की वैल्यू जो साइन है उसको चेंज करेगी या नहीं करेगी। तो देखिए हम यहां पर क्या करते हैं, जैसे हमने फैक्टर लिया x minus ए की होल पावर n, ठीक है। अगर n हमारे पास ऑड है, n कैसा है बच्चों, ऑड है, तो साइन चेंज हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएगा। और एन अगर आपके पास इवन है तो साइन नॉट चेंज, उस केस में साइन चेंज नहीं होगा। यानी आपको अगर फैक्टर मिला है आपको x minus ए के होल पावर एन, ये एक फैक्टर है, यहाँ से आपको पॉइंट मिला है, तो इस फैक्टर की जो पावर है वो ये डिसाइड करेगी कि अगर ये पॉइंट से जो रीजन चेंज हो रहा है उस पर साइन चेंज होगा या नहीं होगा। तो अगर जो पावर है बच्चों हमारे पास, ये मैं आपको बहुत ही शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूँ, आप हमेशा याद रखिएगा, अगर पावर ऑड है तो तो साइन चेंज नहीं होगा, और सॉरी साइन चेंज हो जाएगा, और अगर पावर इवन है तो साइन चेंज नहीं होगा। यानी जैसे पावर हो जाए टू फोर सिक्स तो साइन चेंज नहीं होगा, वन थ्री फाइव है तो होगा। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि वन है, इसकी पावर भी वन है, यानी साइन चेंज हो जाएगा। अब आपको ये देखना है कि राइट मोस्ट में कौन सा साइन आएगा, तो उसके लिए आप क्या करिए कि इस रीजन में से कोई भी वैल्यू निकाल के पुट कर दीजिए यहाँ पर। अब मान लीजिए हमने टेन वैल्यू निकाल ली, थ्री से बड़ी टेन ले ली, ten minus two eight, ten minus three seven, eight into seven fifty six positive आ गया, प्लस साइन ले लीजिए, पावर ऑड है चेंज हो जाएगा प्लस। अब आपको WAVY CURVE METHOD से आप क्या करते हैं कि ऐसे कर्व बना देते हैं यहाँ पर, यानी ये कर्व बना देते हैं। तो ये वाला जो पोर्शन है बच्चों ये पॉजिटिव का हो गया, ये वाला पोर्शन जो है वो किसका हो गया, नेगेटिव का। तो नेगेटिव जो पोर्शन होता है बच्चों वो रियल एक्सिस के नीचे से डिनोट करा जाता है, और जो पॉजिटिव पोर्शन है वो रियल एक्सिस के ऊपर डिनोट करा जाता है। इतनी बात आपको समझ में। अब हमें कौन सा वाला पोर्शन लेना है बच्चों, नेगेटिव वाला, क्योंकि पूरी वैल्यू क्या है नेगेटिव, तो नेगेटिव वाला पोर्शन ये हो गया, यानी एक्स बिलोंग करेगा बच्चों टू से लेकर थ्री तक। खत्म हो गया। आया समझ में आपको? दोबारा समझिए कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन आएगी, इन इक्वेशन तो हम कैसे सॉल्व करेंगे। आपको करना क्या है, सबसे पहले फैक्टर करने हैं, फैक्टर करने के बाद आप इक्वेट कर दीजिए जीरो के बराबर, उनको प्लॉट कर लीजिए, राइट मोस्ट रीजन निकाल लीजिए। अब आपको यह पता करना है कि किस पॉइंट पर साइन चेंज होगा और किस पॉइंट पर साइन चेंज नहीं होगा। तो उसके लिए आपको देखना है कि ये फैक्टर की पावर, अगर फैक्टर की पावर इवन है तो, तो साइन चेंज मत करिएगा, और फैक्टर की पावर ऑड है तो आप उस साइन को चेंज कर दीजिएगा। इतनी बात आपको समझ में आ गई बच्चों, ठीक है। देखिए मैं एक और क्वेश्चन आपको बताता हूं। ये तो हमने बच्चों सबसे इजी क्वेश्चन लिया था जिससे आपको समझ में आ जाएगी WAVY CURVE METHOD में हम कैसे सॉल्व करते हैं। अब मैं थोड़ा सा अपग्रेड करता हूं लेवल को बच्चों, कि अब थोड़ा सा हम जाते हैं आगे की तरफ। तो अब आपको एक चीज और ध्यान रखनी है बच्चों कि हम कौन से एक्स को इंक्लूड करेंगे और कौन से एक्स को इंक्लूड नहीं करेंगे। यहाँ तो बच्चों जो होता है इनइक्वलिटी में इक्वल्स टू लग नहीं रहा था। अब आपके पास मान लीजिए कि लीनियर फॉर्म इस तरीके की आ गई बच्चों, देखिए कि आपको एफ एक्स जो है बच्चों वो दे दिया आपको कि ए एक्स, या फिर आप मान लीजिए कि एफ एक्स आपको दिया है बच्चों एक्स माइनस ए वन की power n one, x minus a two की पावर एन टू, नीचे दे दिया आपको एक्स माइनस बी वन की पावर एम वन और एक्स माइनस बी टू की पावर एम टू, इस तरीके का पोर्शन दे दिया बच्चों। तो आपको सबसे पहले तो ये देखना है कि कौन कौन से साइन चेंज होंगे और कौन कौन से साइन चेंज नहीं होंगे। तो जहाँ जैसे N one, N two, M one, M two में अगर जितने इवन पावर्स होंगी उनके से मिलने वाले पॉइंट साइन को चेंज नहीं करेंगे, और अगर ऑड होगा तो साइन चेंज कर देगा। अब यहाँ पर बच्चों अगर इक्वल टू लग जाता है तो इक्वल्स टू का मतलब है कि पॉइंट्स getting from numerator is included only. अगर इक्वल्स टू लग भी रहा है बच्चों, जैसे greater than equals to zero आ गया, तो हमें सिर्फ कौन से पॉइंट्स इंक्लूड करने हैं जो न्यूमरेटर से मिल रहे हैं, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो इक्वल्स टू है वो इन इक्वेशन में किसके लिए काम करता है, सिर्फ न्यूमरेटर के लिए काम करता है, डिनोमिनेटर के लिए काम नहीं करता है। तो जो पॉइंट डिनोमिनेटर से हमें मिल रहे हैं वो हमें इंक्लूड नहीं करने, हमें सिर्फ वही पॉइंट्स इंक्लूड करने हैं जो सिर्फ किससे मिल रहे हैं बच्चों, जो सिर्फ न्यूमरेटर से मिल रहे हैं। ठीक है बच्चों, अब देखिए मैं एक क्वेश्चन लेता हूं, उससे आपको ये सॉल्व करना ईजी पड़ेगा। जैसे हमने क्वेश्चन लिया बच्चों, three x minus x square upon में एक्स प्लस फोर का whole square greater than equal to zero. अब बच्चों हमने क्वेश्चन क्या लिया, हमने यहाँ पर क्वेश्चन लिया three x minus x square numerator में दे रखा है और नीचे हमें दे रखा है एक्स प्लस फोर का whole square greater than equal to zero. अब ऊपर भी क्वाड्रेटिक है और नीचे भी क्वाड्रेटिक है, तो हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे वो देखिए। तो बच्चों मैं आपको बताता हूं कि सॉल्यूशन करने के लिए हमें क्या करना है। देखिए हमने x कॉमन लिया ऊपर से, ये हो गया थ्री माइनस एक्स, अब नीचे आ गया x प्लस फोर का whole square greater than equal to zero. इतनी बात आपको समझ में आ गई। अब जितने भी टर्म मिल रहे हैं उन सबको आप जीरो के बराबर रख दीजिए। एक्स की वैल्यू यहां से जीरो आ गई, थ्री माइनस एक्स जीरो रखा तो एक्स की वैल्यू थ्री आ गई बच्चों, एक जीरो आ गई। एक्स प्लस फोर को आपने जीरो के बराबर रखा तो एक्स की वैल्यू माइनस फोर आ गई। यही सारे टर्म्स आए थे बच्चों। इन सब टर्म्स को आपको क्या करना है बच्चों, नंबर लाइन पे प्लॉट कर लेना है। बहुत ही आसान तरीका और शॉर्ट ट्रिक में मैं आपको बता रहा हूं। जो WAVY CURVE METHOD है, मैं बिल्कुल आपको शॉर्ट ट्रिक लेके चल रहा हूं कि कितना भी कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन आ जाए आप उसे तुरंत कैसे सॉल्व कर सकते हैं, बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक मैं आपको बता रहा हूं। अब आपने करना क्या है, जीरो के बराबर रख लिया, प्लॉट कर सकते हैं बच्चों, माइनस फोर कर सकते हैं, ये जीरो हो गया, ये थ्री हो गया, यहां तक तो आपको कोई दिक्कत नहीं आई बच्चों। अब आप देखिए कि साइन कहां का चेंज होगा और कहां का चेंज नहीं होगा। तो आप देखिए कि सबसे पहले तो ये आप डॉट बना लीजिए कि कौन कौन से पॉइंट हम इंक्लूड कर सकते हैं। देखिए अब माइनस फोर हमें कहां से मिला है बच्चों, नीचे से मिला है, यानी माइनस फोर तो इंक्लूड होगा नहीं। न्यूमरेटर से हमें जीरो मिला है और थ्री, तो जीरो को हम इंक्लूड कर सकते हैं और थ्री को हम इंक्लूड कर सकते हैं, तो उस पर आपने डॉट बना लिए। अगर हमें फोर को माइनस फोर हमें डिनोमिनेटर से मिला है तो इंक्लूड नहीं करना तो डॉट मत बनाइए। अब आप यहां पर उन पॉइंट को सर्किल कर लीजिए जो साइन चेंज नहीं करेंगे, जो साइन चेंज नहीं करेंगे। देखिए x की पावर कितनी थी, वन, यानी साइन चेंज कर देगा। थ्री माइनस एक्स की पावर वन थी, यानी साइन चेंज कर देगा। अब x प्लस फोर की पावर टू हो गई, टू हो गई तो बच्चों देखो इवन हो गई, यानी साइन चेंज नहीं करेगा। अब साइन चेंज नहीं करेगा तो आपने माइनस फोर को सर्किल कर लिया कि यहां पर आकर साइन चेंज नहीं होगा। अब आपको सिर्फ राइट मोस्ट पोर्शन का साइन निकालना है। अब राइट मोस्ट पोर्शन आप देखिए कि थ्री से बड़ी कोई वैल्यू पुट करिए, इसे आपने टेन कर दिया, आपने पिछली बार लिया था टेन, तो ये टेन हो जाएगा बच्चों।
थ्री माइनस टेन बच्चों कितना हो जाएगा? माइनस का seven, ten plus four fourteen upon में ये हो जाएगा one ninety six. Positive negative positive, तो नेगेटिव अपॉन पॉजिटिव यानी कैसा पोर्शन मिलेगा? नेगेटिव। नेगेटिव पोर्शन मिलेगा तो ये आपका नेगेटिव हो गया बच्चों। ये कैसा हो जाएगा इसके बाद? पॉजिटिव, साइन चेंज होगा नेगेटिव। अब यहाँ पे साइन चेंज नहीं होगा तो फिर से क्या आ जाएगा? नेगेटिव। अगर आपको जैसे बिलीव नहीं हो रहा है कि आप साइन चेंज नहीं होगा सर, आप ये ऐसे कैसे कह सकते हो, तो आप वैल्यू पुट करके देख लीजिए बच्चों। जीरो से फोर के माइनस फोर के बीच में कुछ पुट करिए, जैसे माइनस वन पुट कर सकते हैं हम, तो ये हो गया आपका minus one, three minus minus one, तो थ्री प्लस वन कितना हो जाएगा बच्चों? फोर। ये तो पॉजिटिव ही आएगा क्योंकि स्क्वायर है, तो ये देखिए पूरा नेगेटिव आ गया, नेगेटिव। अब माइनस फोर से छोटी वैल्यू पुट कर लीजिए, माइनस फाइव कर लीजिए, minus five, minus five plus three बच्चों कितना हो जाएगा? एट, फिर से नीचे पॉजिटिव आएगा तो ये पूरा देखिए नेगेटिव आ गया। यानी जो भी इवन पावर होगी बच्चों वहां पर साइन चेंज नहीं होगा। अब देखिए आप नेगेटिव से चालू करेंगे वेवी कर्व को, पॉजिटिव में आया बच्चों, ये इस तरीके से चलेगा, पॉजिटिव में आ गया, अब इसके बाद नेगेटिव में चला जाएगा, यहाँ पे टकराएगा और फिर से ये आगे किसमें बढ़ जाएगा बच्चों? नेगेटिव में बढ़ जाएगा। यानी पोर्शन चेंज नहीं हुआ, यहां पर आया जीरो होगा माइनस फोर पे और फिर से किस पर चला जाएगा बच्चों? नेगेटिव पे चला जाएगा। इतनी बात आपको समझ। अब आपको देखना है कि यहाँ पे हमें पोर्शन कौन सा लेना है, तो पोर्शन हमें बच्चों जीरो से बड़ा वाला लेना है, यानी पॉजिटिव वाला लेना है, तो एक ही पोर्शन सेटिस्फाई करेगा। तो x belongs to क्या हो जाएगा बच्चों? जीरो से थ्री, जीरो भी इंक्लूड है थ्री भी इंक्लूड है, क्योंकि दोनों पे क्या बनना है? डॉट बनना है, यानी हम जीरो भी इंक्लूड कर सकते हैं और थ्री भी इंक्लूड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको जो वैल्यू पुट करनी है बच्चों वो कहां से कहां तक करनी है, वो आपको जीरो से थ्री के बीच में वैल्यू पुट करनी है। अगर आप जीरो से थ्री तक भी कोई भी वैल्यू पुट करेंगे तो इस इक्वेशन को क्या करेगा? सेटिस्फाई करेगा। अब मान लीजिए कि यही लेस देन इक्वल्स टू होता तो तीन पोर्शन आ जाते, एक पोर्शन, दो पोर्शन, तीन पोर्शन, और तीनों को आप किससे लिखते हैं बच्चों? यूनियन लगाकर लिखते। इतनी बात आपको समझ आई। अब मान लीजिए कि यही question less than equal to zero बन जाता, अब less than equal to zero बन जाता बच्चों, ये सॉल्व तो ऐसे ही होता। अब नेगेटिव वाले पोर्शन लेते हैं तो लेस देन जीरो के लिए आप क्या लिखते हैं? ये तो ग्रेटर देन जीरो के लिए आंसर हो गया, लेस देन जीरो के लिए क्या आता बच्चों? एक्स बिलोंग्स टू, देखिए माइनस इन्फिनिटी से माइनस फोर, माइनस फोर शामिल तो करना नहीं है, यूनियन माइनस फोर से लेकर जीरो, जीरो को हम इंक्लूड कर सकते हैं, हमने इंक्लूड लगा दिया। यूनियन थ्री से लेकर इंफिनिटी, थ्री से लेकर इंफिनिटी, थ्री को इंक्लूड कर सकते हैं, इंफिनिटी लगा दी, यानी ये वाला पोर्शन हट गया, ये पूरा पोर्शन आंसर में आ गया। समझ में आया बच्चों WAVY CURVE METHOD क्या होता है? तो WAVY CURVE METHOD को बच्चों हम यूज करते हैं जब पावर क्या होती है, वन से ज्यादा होती है, यानी अब कितनी भी बड़ी पावर हो आप उसको आराम से सॉल्व कर सकते हैं। मैंने बिल्कुल आपको शॉर्ट मेथड बता दिया है, ये मेथड आपको बस यूज करना है कि पावर अगर ऑड है तो साइन चेंज होगा, पावर इवन है तो साइन चेंज नहीं होगा, और न्यूमरेटर की वैल्यू को हम इंक्लूड नहीं करते हैं, सिर्फ उन्हीं वैल्यूज को इंक्लूड करते हैं जो हमें न्यूमरेटर से मिलती हैं। अब कितना भी बड़ा क्वेश्चन आ जाए आप उसे आराम से सॉल्व कर सकते हैं। इतनी बात क्लियर हुई बच्चों आपको? देखिए मैं और क्वेश्चन आपको कराता हूं जिससे आपको और आइडिया लगेगा। थोड़ा सा लेवल अब हम और बढ़ाएंगे बच्चों क्वेश्चन का।
तो आपको आइडिया लगेगा कि कैसे और क्वेश्चंस आते हैं। बस आप मेरी बात ये ध्यान रखिएगा कि सबसे पहले जब भी आप पॉइंट्स निकालें और नंबर लाइन पे पुट करें तो नंबर लाइन पे सबसे पहले आप ये पुट करिएगा कि कौन से पॉइंट इंक्लूड करने हैं और कौन से इंक्लूड नहीं करने। तो जो भी पॉइंट न्यूमरेटर से मिले हों आप उन्हें डार्क सर्किल बना लीजिएगा अगर उसमें इनइक्वलिटी में इक्वल्स टू लग रहा है तो, और अगर पॉइंट इंक्लूड नहीं करने यानी डिनोमिनेटर से मिले हैं तो आप उन पर कोई भी डॉट मत बनाइएगा, उन्हें सिंपल रहने दीजिएगा। सेकंड, आप फिर सर्किल बनाइएगा, सर्किल उन पॉइंट्स पे बनाइएगा जिनकी पावर कैसी है, इवन है, यानी वहां से हमें पता लग जाएगा कि ये वाले पॉइंट जो है वो साइन को चेंज नहीं करेंगे। उसके बाद आप इजीली उन्हें सॉल्व कर सकते हैं। अब देखिए बच्चों क्वेश्चन एक और अगला अगला क्वेश्चन बच्चों हम लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमें दे रखा है एक्स माइनस वन की पावर टू, वो सॉरी एक्स प्लस वन की power two, x minus two की power three, x minus four की पावर फोर, डिवाइड में एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर और एक्स माइनस सेवन की होल पावर फाइव। ये हमारे पास आ गया greater than equal to zero. अब देखिए इसमें तीन फैक्टर ऊपर है और दो फैक्टर नीचे, कितना बड़ा क्वेश्चन हो गया। एक्स प्लस वन की power two, x minus two की power three, x minus four की power four, x minus three का स्क्वायर और एक्स माइनस सेवन की पावर फाइव। आप कहोगे तो बहुत बड़ा क्वेश्चन है। कुछ नहीं करना बच्चों, आपको जो मैंने बताया बस वैसे ही करना है। तो आप देखिए तुरंत सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहले पॉइंट्स निकाल लीजिए। X plus one equal to zero तो एक्स कितना हो गया minus one, x minus two equal to zero तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई two, x minus four equal to zero तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई four, x minus three equal to zero तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई three, x minus seven equal to zero तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई सेवन। वैल्यू निकाल ली हमने, यहां से माइनस वन मिल गया, इससे हमें टू मिल गया, इससे हमें फोर मिल गया, इससे हमें क्या मिल गया थ्री मिल गया, और इससे हमें क्या मिल गया बच्चों सेवन। अब नंबर लाइन पे आपको ये सारे पॉइंट्स पुट करने हैं बस, इन्फिनिटी माइनस। सबसे पहले बच्चों देखिए माइनस वन आएगा, इसके बाद टू आएगा, फिर थ्री आएगा बच्चों, फिर फोर आएगा और फिर सेवन आएगा। अब इक्वल्स टू लग रहा है तो कौन कौन से पॉइंट इंक्लूड करने हैं बच्चों जो न्यूमरेटर से मिले। एक तो माइनस वन, माइनस वन पे आप डॉट बना लीजिए, यहां से आपको टू मिला है टू पे डॉट बना लीजिए बच्चों, और यहां से आपको फोर मिला है तो फोर पे डॉट बना लीजिए। यानी ये तीन पॉइंट्स हमें इंक्लूड करने हैं, माइनस वन, टू और फोर, थ्री और सेवन इंक्लूड नहीं करने हैं बच्चों। अब बात आती है कि कौन से पॉइंट साइन को चेंज करेंगे और कौन से नहीं करेंगे। जो नहीं करेंगे उनको हमें सर्किल करना। एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, स्क्वायर आ गया यानी चेंज नहीं करेगा, माइनस वन चेंज नहीं करेगा, माइनस वन पे बच्चों हमने सर्किल बना लिया। पावर थ्री चेंज करेगा, x minus four power four even हो गई, यानी फोर वाला पॉइंट चेंज नहीं करेगा, फोर को हमने सर्किल बना लिया। एक्स माइनस थ्री का स्क्वायर, स्क्वायर आ गया यानी थ्री भी चेंज नहीं करेगा, पावर फाइव है यानी चेंज करेगा। तो दो पॉइंट चेंज करेंगे बस साइन को, बाकी कोई भी पॉइंट चेंज नहीं करेगा। अब आपको राइट मोस्ट का साइन निकालना पड़ेगा वैल्यू पुट करके कि राइट मोस्ट में क्या है। अब आप सेवन से बड़ी वैल्यू पुट कर लीजिए, टेन कर लीजिए इसमें। अब आप देखिए मैं यहां पर पुट करके दिखा रहा हूं, टेन हमने पुट करा तो इलेवन का स्क्वायर हो जाएगा, अब 11 का स्क्वायर जो आएगा बच्चों, पॉजिटिव वैल्यू का स्क्वायर हमेशा कैसा आता है, पॉजिटिव आता है। मैं साइन बना दे रहा हूं। यहां पर हमने करा 11 माइनस टू कितना हो गया बच्चों, 9। पॉजिटिव वैल्यू का क्यूब भी पॉजिटिव आता है। 11 माइनस फोर बच्चों कितना हो गया, 7, पावर 4 है, पॉजिटिव आएगा। डिनोमिनेटर में गए 11 माइनस थ्री स्क्वायर है, पॉजिटिव आएगा। 11 माइनस सेवन फोर, फोर के फोर पॉजिटिव आएगा। सारे के सारे पॉजिटिव हो गए, यानी वैल्यू क्या आएगी, पॉजिटिव। तो यहां से तो पॉजिटिव आ गया बच्चों। अब हमने WAVY CURVE बनाना चालू करा, यहां पर आ गए, साइन चेंज होगा क्योंकि इक्वल्स टू लग नहीं रहा है। 4 पे साइन चेंज नहीं होगा, 3 पे साइन चेंज हो जाएगा, सॉरी 3 पे भी सर्कल बनना है, साइन चेंज नहीं होगा। 2 पे साइन चेंज हो जाएगा, 1 पे फिर साइन चेंज नहीं होगा। इतनी बात समझ में आई? देखिए हमने यहां से देखा कि प्लस आ रहा है, प्लस से चालू हुए, 7 वाला साइन चेंज करेगा क्योंकि सर्कल नहीं बनना है, 4 वाला साइन चेंज नहीं करेगा क्योंकि हमने सर्कल किस पर बनाया जो साइन चेंज नहीं करेंगे, 3 भी साइन चेंज नहीं करेगा और आगे बढ़ गया, 2 पे साइन चेंज हो गया, 1 फिर से साइन चेंज नहीं करेगा, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव पे माइनस वन रहेगा, तो ये आगे बढ़ गया। अब आप देखेंगे यहां पे कौन सा पोर्शन लेना है हमें, पॉजिटिव वाला, यानी ये वाला, ये वाला और ये वाला। अब आप लिख दीजिए x belongs to minus infinity से चालू हुआ बच्चों, कहां तक जाएंगे, माइनस वन तक, माइनस वन पे डॉट लग रहा है तो शामिल कर लेंगे। यूनियन माइनस वन से आगे बढ़े बच्चों 2 पर, 2 पे भी शामिल है, शामिल कर लिया हमने, क्लोज ब्रैकेट बना लिया, और तो है ही नहीं। यूनियन 7 से लेकर इंफिनिटी, 7 पे हमारे पास डॉट नहीं बनना, यानी 7 को इंक्लूड नहीं करना है। अब आप देखेंगे कि यहां पे माइनस वन तक जा रहे हैं, माइनस वन शामिल है, फिर 2 तक जा रहे हैं, तो हम ये लिख सकते हैं माइनस इन्फिनिटी से सीधे 2 तक चले जाइए क्योंकि माइनस वन इंक्लूड हो रहा है। यहां पे माइनस वन पे रुक गए थे, माइनस वन पे तो डॉट बनना है, यानी हम उसे इंक्लूड कर सकते हैं, तो सीधे 2 तक चला गया। और यूनियन क्या आ गया बच्चों, ये यूनियन आ गया आपका 7 से लेकर इंफिनिटी। आपको समझ में आया बच्चों? यानी कितना भी बड़ा क्वेश्चन आ जाए उसका सॉल्यूशन का मेथड बहुत ईजी है। आपको क्या करना है, सबसे पहले उन पॉइंट्स को इक्वेट 0 के करना है, वहां से पॉइंट्स मिल जाएंगे। उन पॉइंट्स को आपको नंबर लाइन पे पुट करना है, राइट मोड पोर्शन निकालना है। इससे पहले आप डॉट बना लीजिएगा उन पोर्शंस पर जो आपको वैल्यू इंक्लूड करनी है, यानी न्यूमरेटर से जो मिल रहा है। सर्किल उन पर बना लीजिएगा जहां पे साइन चेंज नहीं करना है। उसके बाद तो आपको WAVY CURVE लेते हुए चलना है और आपको तुरंत आंसर मिल जाएगा। क्लियर हो गया बच्चों? एक और क्वेश्चन मैं आपको करके दिखाता हूं, देखिए आप, बहुत ही आसान है बच्चों, मैंने आपको बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक बता दी है। यानी अब आपको मुझे नहीं लगता कि कोई भी दिक्कत आ रही होगी इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने में, आप तुरंत इसे सॉल्व कर पा रहे होंगे। देखिए आप अगला क्वेश्चन हम लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों हम लेते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दे रखा है x, x plus five की power two zero one six, x minus three की power two zero one seven. एक सेकेंड, थोड़ा सा बच्चों दोबारा लिखता हूं मैं एक प्रॉपर टॉपिक कौन सा पढ़ रहे थे बच्चों, हम टॉपिक पढ़ रहे थे ना WAVY CURVE. तो सबसे पहले हम टॉपिक ही लिख देते हैं ना बच्चों ऊपर। टॉपिक हम कौन सा पढ़ रहे थे, WAVY CURVE METHOD।
तो देखिए अब क्वेश्चन में लिखता हूँ। तो क्वेश्चन हमारे पास है x और इसके बाद बच्चों x plus five की power two zero one six, x minus three की power two zero one seven, six minus x की power one two three one, divide में बच्चों हमारे पास आया x minus two की power hundred, x plus one की power two zero one five, four minus x की पावर टू फोर्टी टू। और बच्चों हमें ये निकालना है greater than equal to zero. ठीक है बच्चों, अब इतने सारे हमें फैक्टर दे रखे हैं न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में और हमें सॉल्यूशन निकालना है कि कब x की वैल्यू क्या होगी जिसके लिए कैसा सॉल्यूशन देगा, पॉजिटिव सॉल्यूशन देगा। अब आपको करना वही है कि बच्चों सबसे पहले जीरो निकाल लें। तो देखिए सॉल्यूशन में सबसे पहले x की वैल्यू क्या आ गई बच्चों, यहां से जीरो आ गई, यहां से x की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस फाइव आ गई, यहां से x की वैल्यू थ्री आ गई, यहां से x की वैल्यू बच्चों कितनी आ गई, सिक्स आ गई। अब डिनोमिनेटर वाले देख लीजिए, x की वैल्यू टू आ गई, x की वैल्यू माइनस वन आ गई और x की वैल्यू फोर आ गई, यही आ गई बच्चों। अब नंबर लाइन पे हमें ये सारे पॉइंट्स क्या करने पड़ेंगे बच्चों, पुट करने पड़ेंगे। ये इन्फिनिटी हो गया, माइनस इन्फिनिटी हो गया। अब देखिए कि सबसे पहले छोटा वाली वैल्यू कितनी है, माइनस फाइव, माइनस फाइव रखा हमने, माइनस फाइव से बड़ा फिर माइनस वन आ जाएगा बच्चों, फिर जीरो आ जाएगा, फिर टू आ जाएगा, फिर थ्री आ जाएगा, फिर फोर आ जाएगा, फिर सिक्स आ जाएगा। सारे पॉइंट्स आ गए बच्चों। अब न्यूमरेटर से जो पॉइंट मिले उन्हें हम इंक्लूड कर सकते हैं, तो जीरो को इंक्लूड कर सकते हैं बच्चों, माइनस फाइव को इंक्लूड कर सकते हैं बच्चों, न्यूमरेटर से मिला है, थ्री न्यूमरेटर से मिला है, थ्री को इंक्लूड कर सकते हैं बच्चों, और सिक्स न्यूमरेटर से मिला है तो हम सिक्स को इंक्लूड कर सकते हैं। इतनी बात आपको समझ में आ गई। डिनोमिनेटर से जो पॉइंट मिले हैं, माइनस यहां से टू मिल गया, इंक्लूड नहीं है, यहां से आपको क्या मिला है माइनस वन, वो भी इंक्लूड नहीं है बच्चों, और यहां से आपको फोर मिला है, वो भी इंक्लूड नहीं है। अब कौन कौन से पॉइंट साइन चेंज नहीं करेंगे जिनकी इवन पावर होगी, इसकी पावर तो वन है, साइन चेंज होगा। अब इसकी पावर इवन है, टू जीरो वन सिक्स कैसा होता है बच्चों, इवन, तो माइनस फाइव पर साइन चेंज नहीं होगा, सर्किल बना लिया। ऑड है power two zero one seven, one two three one भी ऑड है बच्चों, हंड्रेड इवन है यानी टू पे साइन चेंज नहीं होगा, टू जीरो वन फाइव ऑड है बच्चों, टू फोर्टी टू इवन है यानी फोर पे साइन चेंज नहीं होगा। अब आपने क्या करना है, ये देखना है कि ये पॉजिटिव वैल्यू मिलेगी या नेगेटिव, यानी शुरुआत हमें कहां से करनी है WAVY CURVE की। तो हमने क्या करा बच्चों, सिक्स से बड़ी वैल्यू को पुट करती हूँ, सबसे आसान टेन होता है बच्चों, टेन पुट करके देखिए। अब मैं इसमें बच्चों वैल्यू पुट कर रहा हूं टेन, तो देखिए टेन ये वाली वैल्यू कितने दे देगा, पॉजिटिव दे देगा क्योंकि टेन आएगा, x plus five ten plus fifteen even मिल जाएगा, सेवन हो जाएगा, सेवन इवन दे देगा, सिक्स माइनस टेन कितना हो जाएगा बच्चों, माइनस का फोर। अब पावर ऑड है तो नेगेटिव के लिए ऑड पावर क्या देता है, नेगेटिव साइन देता है, यानी न्यूमरेटर से हमें पूरा क्या मिल गया बच्चों, नेगेटिव मिल गया। अब डिनोमिनेटर निकालेंगे हम, ten minus two power even है तो पॉजिटिव ही मिलेगा, पावर ऑड है ten plus one eleven, positive की पावर तो प्लस ही मिलेगी। अब यहां पर फोर माइनस टेन करा बच्चों माइनस सिक्स, लेकिन पावर कैसी है, इवन है, इवन है तो आंसर कैसा देगा, प्लस, यानी डिनोमिनेटर में हमें ऐसे मिल गया प्लस, नेगेटिव अपॉन पॉजिटिव, यानी यहां पे कहां से चालू होगा बच्चों, नेगेटिव से चालू होगा। तो WAVY CURVE METHOD नेगेटिव से चालू होता हुआ है।
यहाँ पे तो साइन चेंज हो जाएगा बच्चों, ये आ गया। अब आप देखोगे कि फोर पे साइन चेंज नहीं होगा क्योंकि फोर की पावर कैसी थी? इवन सर्किल बना हुआ है, आगे बढ़ गए, इस पर साइन चेंज हो जाएगा बच्चों। टू पे चेंज नहीं होगा बच्चों, आगे बढ़ गए। ज़ीरो पे चेंज हो जाएगा बच्चों, माइनस वन पे फिर से चेंज हो गया बच्चों, फाइव पे फिर से चेंज नहीं होगा तो आगे बढ़ गए बच्चों। अब हमें कौन सा पोर्शन लिखना था? पॉजिटिव वाला, पॉजिटिव पॉजिटिव पॉजिटिव, तीन पोर्शन मिल गए बच्चों। तो x belongs to क्या आ जाएगा बच्चों? माइनस वन से ज़ीरो, ज़ीरो पर क्लोज ब्रैकेट क्योंकि ज़ीरो इंक्लूड कर सकते हैं, यूनियन थ्री से लेके फोर, थ्री इंक्लूड करना है, फोर इंक्लूड नहीं करना है बच्चों। यूनियन सिक्स से लेकर इंफिनिटी, सिक्स को इंक्लूड करना है बच्चों, तो क्लोज ब्रैकेट हो ये सॉरी पॉजिटिव वाला पोर्शन लेना ना ऊपर वाला, तो थ्री से लेके फोर हो गया, फोर से लेके बच्चों क्या आ जाएगा ये सिक्स आ जाएगा, सिक्स पे क्लोज ब्रैकेट आ जाएगा और फोर इंक्लूड नहीं करना है इसलिए फोर पे ओपन इंटरवल है दोनों साइड। दोबारा देखिए आप, हमने पॉइंट्स निकाले, पुट कर लिए बच्चों। न्यूमरेटर से ज़ीरो माइनस फाइव थ्री और सिक्स मिला था, ज़ीरो माइनस फाइव थ्री और सिक्स पे हमने डॉट बना लिए। अब इवन पावर वाले कौन कौन से थे बच्चों? एक तो माइनस फाइव सर्किल बनाया, और तो कोई था नहीं ऊपर, टू सर्किल बना लिया और फोर सर्किल बना लिया। टेन पुट करा बच्चों, टेन पुट करने पे पॉजिटिव, इवन पावर है पॉजिटिव, पॉजिटिव वैल्यू की ऑड पावर पॉजिटिव, यहाँ पे ऑड पावर थी और माइनस का फोर मिल रहा था नेगेटिव, तो न्यूमरेटर से हमें पूरा क्या मिल गया नेगेटिव। यहाँ पे पुट करा हंड्रेड पॉजिटिव आ गया, two zero one five eleven की पावर है पॉजिटिव आ गया। यहाँ पे आपका माइनस सिक्स पावर इवन है तो पॉजिटिव, पूरा पॉजिटिव आ गया तो नेगेटिव से चालू होगा। बनाना चालू करा हमने बच्चों, जहाँ पे सर्किल बनना है वहाँ पे साइन चेंज नहीं करेंगे, पॉजिटिव था पॉजिटिव ही आगे बढ़ा दिया, नेगेटिव था नेगेटिव ही आगे बढ़ा दिया, ये ऐसे चला, नेगेटिव था नेगेटिव आगे बढ़ा दिया। हमें पॉजिटिव वाले रीजन लेने थे, अब इसमें माइनस वन इंक्लूड नहीं था, ज़ीरो इंक्लूड था, इंक्लूड कर लिया, थ्री इंक्लूड था, फोर इंक्लूड नहीं था, हटा दिया और इसको हमने पोर्शन में निकाल दिया। क्लियर हुआ बच्चों? यानी अब कितना ही बड़ा क्वेश्चन आ जाए आप उसे क्या कर सकते हैं, इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो WAVY CURVE METHOD एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड है कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से। आप देखिए कि कितना बड़ा क्वेश्चन था और एक ही लाइन में आपने क्या कर दिया, सॉल्व कर दिया। तो मैंने आपको बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक बता दी यहाँ पे WAVY CURVE METHOD की। आपको बस ये दो बातें याद रखनी है जो मैंने बताई है। यानी सबसे पहले आपको पॉइंट्स निकालने हैं, इसके बाद जिन पॉइंट्स को आपको इंक्लूड करना है यानी जो न्यूमरेटर से मिल रहे हैं उनको डॉट बना लीजिए, इसके बाद जिन पे साइन चेंज नहीं होगा उन पे आप सर्किल बना लीजिए, राइट मोस्ट पोर्शन का साइन बनाइए, WAVY CURVE बनाइए, तुरंत आपको आंसर मिल जाएगा। समझ में आ गया बच्चों? ठीक है बच्चों, तो आज की क्लास हम ये रोकते हैं। Thank you students.